अपनी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं यह तस्वीर आजमगड के पुलिस लाइन से है जहां पुलिस को एक बड़ी काम्याभी मिली है दरसल पुलिस जिन लोगों से पूस्ताच कर रही है या अंतर जन्पदी लूप करने वाले गिरों के सदसे हैं और इन पर 25-25 जार रुप से या अप्रेशन चलाया हालाकि हलकी मुठ भेड या बल प्रियोग भी का सकते हैं या आपके हलका बल प्रियोग करना पड़ा इनके पास से तमंचा कार्तूस नगदी और मोबाइल फोन भी बरामद हुए हैं सुरुवाति पूस्ताच में इन लोगों ने बताया है कि इन का सरगना धर्मेंदर पासी है वह अभी आजमगर जिले का राने वाला है लगातार इन से पूस्ताच जारी है इनके नाम जो बताये जा रहा है पुलिस द्वारा जो तीनों आरूपी गिरफतार हुए हैं उनमें रावी प्रजापती विनोध राजबर और मुहम्मद आलम ह हैं तीरों की गिरफतारी देवगाओं को अत्वाली छेतर से हुई है लगातार ये लूट की घटनाओं को अंजाम दे रहे थे जिले के लोग काफी परेशान थे अभी इनोंने हाल मेही मेनगर में एक जनसेवा केंदर से 1,25,000 रुपई की लूट को अंजाम दिया था इसक से इने जेल वेजने की प्रक्रिया सुरू की जाएगी आइए जानते हैं खुद जो है क्या है पूरा ममला किस तरह से पूस्ताच चलिए क्या कहना है पुलिस अधिक्शक आजम गड़ का इसके बाद पूस्ताच के जाएग जो है सकी था और यही बूट की बागवाद करते थे यह इनका बहुत बड़ा गैंग है गैंग लीडर का भी पदा चलिया है दोती महावर के सब्सक्राइब से उनकी दुगरफ्तारी से इतकर लिगाईए जो हमारे रजार पर है दोती इन्होंने जो यहां की लूट मीए उसका उनकी कभूल किया है इनका से कुछ पैसे भी वर पिए मोटर साइकल से जाते थे एक दो लोग रैखी करते थे और रैखी करने के पाद यह मोटर साइकल से तीम चालर के जाते थे और लूट के देथे तेमंज जाओ गरए इसका अब यह इंका मारे पार गैंग है